हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, bitcoin यहाँ पे सत्तर हज़ार डॉलर के ऊपर मेंटेन कर रहा है और इस टाइम पे सेवेंटी वन थाउजेंड डॉलर चल रहा है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं हमारे अंदर खुशी नहीं है। उसका एक बड़ा रीज़न है क्योंकि हम में से ज़्यादातर लोग ऑल्ट कॉइन्स लेके बैठे हुए हैं। ऑल्ट कॉइन्स मतलब जो दूसरे कॉइन्स हैं उसको लेके बैठे हुए हैं और वो पंप कर नहीं रहे हैं। लेकिन यहाँ पर bitcoin का मेंटेन करना या bitcoin का आगे बढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम चाहते हैं यहाँ पे पूरा का पूरा crypto बुल रन देखने के लिए। लेकिन जिस हिसाब से यहाँ पे bitcoin टिकने की कोशिश कर रहा है और लगातार bitcoin ईटीएफ के अंदर बाइंग देखी जा रही है, और जब पहले ऐसा हुआ था तो इन्होंने कब में जो है दस पंद्रह हज़ार डॉलर बढ़ा दिया था, हमें पता ही नहीं चला था। तो यहाँ पे ऐसा लगता है कि यहाँ पर हमारे पास जो चार्ट है वो भी कहीं ना कहीं इसी तरफ इशारा कर रहा है कि यहाँ पर कभी भी आपको एक मार्केट के अंदर बड़ा पंप होते दिख सकता है। जो bitcoin ईटीएफ्स है वो भी यही इशारा कर रहे हैं, और साथ के साथ में यहाँ पर जो ऑल्ट कॉइन्स हैं, जिस हिसाब से कोई मोमेंटम नहीं है, ऐसा लगता है तूफान से पहले की खामोशी है। तो कभी भी ये भी आपको फटते दिख सकते हैं। तो बहुत कुछ है और पाँच छः कॉइन हम आज आपके साथ में शेयर करेंगे जो ऐसा लगता है वो भी अच्छा करते दिख सकते हैं और एक बड़ा पंप यहाँ पे लेते दिख सकते हैं। तो दोस्तों बहुत कुछ है आज की वीडियो के अंदर, सिचुएशन कैसी भी हो हम आपके साथ यहाँ बने हुए हैं और हम इस बुल रन को हम सब साथ मिलके एंजॉय करेंगे अगले एक डेढ़ साल तक। बस आपने हमारा साथ देना है और कंटेंट को देखो, ऑब्जर्व करो, अपनी खुद की रिसर्च भी करो, रिस्क उतना लो, लो जितना आप झेल सको। ये सब चीज़ें थोड़ा सा अगर आप सही तरीके से कर पाए तो अगला एक डेढ़ साल यहाँ पे शायद आपको बहुत कुछ कमा के दे सकता है। बस थोड़ी समझदारी दिखाने की ज़रूरत है और तंबू गाड़ के यहाँ पे बैठने की ज़रूरत है, ठीक है ना। बस इंजॉय करो जो हो रहा है, वेट करो, ठीक है ना, इतना करने की ज़रूरत है। यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले एक और रिक्वेस्ट है, वीडियो हमारी शेयर कर दीजिए या करिए। लोग नहीं कर रहे हैं, व्यूज़ आ रहे हैं, लाइक नहीं आ रहे हैं। चैनल पे आप हमारी फैमिली का हिस्सा बनिए अगर आप नए हो। इतना काम तो आप भी हमारे लिए कर सकते हो, ठीक है ना। दोस्तों <clears throat> bitcoin को लेके बड़ी बड़ी प्रिडिक्शंस निकल के आ रहे हैं। साढ़े तीन लाख डॉलर की AUGUST की प्रिडिक्शन निकल के आई है और यहाँ पर इन्हीं भाई साहब ने जून के अंदर bitcoin को एक लाख डॉलर बोला है कि होना चाहिए। उनका नाम है रॉबर्ट कियोसाकी और रिच डैड पुअर डैड या इन्वेस्टमेंट की दुनिया के अंदर शायद ही कोई होगा जिन्होंने इनका नाम नहीं सुना। तो सबसे पहले तो AUGUST की तो बात अलग करेंगे और डेट भी स्पेसिफिक करिए 25 AUGUST. लेकिन बाद में उन्होंने कहा कि एक प्रिडिक्शन है, लेकिन देर सवेर में AUGUST में ना बढ़े, लेकिन स्लोली स्लोली और ग्रेजुअली ये आपको बढ़ता दिखेगा।
यहाँ पर चलो हम इन, इनकी बातों को इतना सीरियसली नहीं लेते हैं, लेकिन जब हम charts को देखते हैं तो हमें लगता है साढ़े तीन लाख डॉलर इस बुल रैली के अंदर पॉसिबल है। उसके बारे में मैं आगे आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक और बड़ी प्रिडिक्शन निकल के आई है और वो है स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक की तरफ से। हम सबको पता है स्टैंडर्ड चार्टर्ड एक्सपेक्ट कर रहा है 2024 में bitcoin का प्राइस डेढ़ लाख डॉलर होगा और 2025 में अगर bitcoin ईटीएफ का जैसे माहौल बन रहा है तो ढाई लाख डॉलर तक ये जा सकता है। लेकिन अभी जो रिसेंटली अपडेट निकल के आई है, यूएसए के इलेक्शन आ रहे हैं नवंबर के अंदर, वहाँ पे नया प्रेसिडेंट आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जो मिस्टर केंड्रिक हैं, जो कि हेड हैं Standard Chartered Banks forex and digital asset research के, उनका ये कहना है कि bitcoin का प्राइस इलेक्शन से पहले या इलेक्शन के आसपास एक लाख डॉलर तक हो सकता है। तो जो अभी जो बात समझ में आ रही है, तो उनका कहना है कि भैया इलेक्शन के आसपास हो सकता है माहौल गर्म होता दिखे और bitcoin एक लाख डॉलर, क्योंकि नवंबर से पहले आपको होता दिखे। कहीं ना कहीं हम एक्सपेक्ट तो कर ही रहे हैं 2024 में हम एक लाख डॉलर, लेकिन उनका एक और बात जो कहना है कहीं ना कहीं हमें भी वो बड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है। अगर डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट बन जाते हैं तो इस साल में यानी कि दिसंबर तक bitcoin का प्राइस डेढ़ लाख डॉलर भी आपको होता दिख सकता है, क्योंकि कहीं ना कहीं डोनाल्ड ट्रंप जो है कुछ प्रो लग रहे हैं cryptocurrency को लेके, bitcoin को लेके। तो ये बड़ा फिजिबल लगता है और यूएसए के इलेक्शन कहीं ना कहीं इम्पैक्ट डाल सकते हैं cryptocurrency मार्केट पे, और जिस हिसाब से माहौल बन रहा है तो एक लाख डॉलर तो हम 2024 में एक्सपेक्ट कर ही रहे हैं। लेकिन ये एक्सपेक्टेशंस को हम यहाँ पर क्या bitcoin का ब्रेकआउट देख सकते हैं, उसके लिए आज जो मेरे पास चार्ट है उसका नाम है पावर लॉ कॉरिडोर। अब यहाँ पे वो क्या कहता है, उसके अंदर आपको तीन चार लाइनें दिखेंगी। आपको याद होगा हमने ये जो चार्ट है लगभग सात आठ नौ महीने पहले आपके साथ में शेयर किया था, जब यहाँ पे ये पिंक लाइन को ब्रेकआउट किया था और हमने आपको ये बोला था इसका इमीडिएट टारगेट या जो अगला टारगेट है वो आपका सत्तर हज़ार डॉलर के आसपास होना चाहिए। और ये हमने तब शेयर किया था जब लोग सोचते भी नहीं थे कि bitcoin का प्राइस हाफिंग से पहले सत्तर हज़ार डॉलर जा सकता है। तो ऐसे ऐसे charts को स्टडी करो ना। अब यहाँ पे अब ये क्या कह रहा है उसको समझिएगा। यहाँ पर अगर इस पावर लो कॉरिडोर की हम बात करते हैं, इस चार्ट की बात करते हैं, अभी हम मिडल लाइन के बीच में हैं, यानी कि आप कह लीजिए इस टाइम पे वो एक रेजिस्टेंस लाइन है। लेकिन अगर हम 2012-13 को कंसिडर करते हैं तो वहाँ ब्रेकआउट हुआ था, तो हमने नया ऑल टाइम हाई देखा था और फिर ये जो लेवल था वो सपोर्ट निकल के आया था। इस टाइम पे ये जो लेवल है वो 83,000 डॉलर्स के आसपास आता है। पावर लॉ कॉरिडोर की बात करते हैं, पीआई साइकिल की बात करते हैं, गोल्डन रेशियो मल्टीप्लायर की बात करते हैं, तो कह लीजिए ये तिरासी पिचासी हज़ार डॉलर एक बड़ा रेजिस्टेंस है या हमारे इमीडिएट टारगेट हो सकते हैं। और हम उम्मीद कर रहे हैं जून के अंदर या जुलाई के अंदर ही हम इस लेवल को छूता देखें bitcoin को।
लेकिन अगली असली खेल जो है ना उसके बाद शुरू होता है, उससे पहले कंसोलिडेशन चलती रहती है। 2016-17 को कंसीडर करते हैं अगर हम देखते हैं तो ये लाइन जो है एक रेजिस्टेंस का काम कर रही थी, जो मिडल लाइन आपको दिख रही है, ग्रे लाइन जो आपको दिख रही है। लेकिन जब इसके ऊपर ब्रेकआउट किया तो नया ऑल टाइम हाई बनाने से पहले इसने इसके नीचे नहीं आया। सिमिलर ही 2021 के अंदर हुआ, जब इसने इसको ब्रेकआउट किया तो इसका और नया ऑल टाइम हाई बनाने से पहले ये नीचे नहीं आया। अगर हम ओवरऑल कैलकुलेशन लेते हैं, सिर्फ एक बार ही ऐसा हुआ है हिस्ट्री के अंदर कि इस ग्रे लाइन के ऊपर गया, नया ऑल टाइम हाई ना बना के फिर रिजेक्ट हुआ। तो यहाँ पर इसको भी कंसीडर करना चाहिए, लेकिन ये कहीं ना कहीं इस टाइम पे दिखा रहा है कि हम अभी कंसोलिडेशन फेज के अंदर हैं। लेकिन bitcoin की हाफिंग के बाद में जो 2-3 महीने के बाद असली में bitcoin और cryptocurrency मार्केट फटती है, तो ये तूफान से पहले की खामोशी आप कंसीडर कर सकते हो। तो ये मौके हैं, यहाँ मौके पे आपको भरपूर सोचने का टाइम दे रही है bitcoin market, cryptocurrency market, alt coins, क्या करना है। अब ये 2-3 महीने में भी अगर आप कुछ नहीं सोच पाए कि हमें करना क्या है या वेट करना है बड़े क्रैश का, वो आपको डिसाइड करना है। लेकिन अगर आप वेट करते हो तो यहाँ पर अगर बड़ा क्रैश होता है उसके लिए कुछ फंड होना चाहिए। तो स्ट्रेटजी ऐसी बनाओ कि हमारे पास में बुरे हालात के लिए हम तैयार रहें, कुछ स्पेयर फंड भी हो। लेकिन यहाँ पर जिस हिसाब से इस टाइम पे पूरी की पूरी cryptocurrency मार्केट है, अगर हम देखते हैं जो रिसेंटली हाई बनाए थे वहाँ से भी 50-50% बड़े-बड़े कॉइन्स टूटे हुए हैं। तो यहाँ पे सोचना चाहिए कि हमें ऑल्ट कॉइन्स के अंदर एंट्री बनानी चाहिए कि नहीं चाहिए, वो आप डिसाइड करो। हम तो यहाँ पे लगातार जो डाटा शेयर कर रहे हैं वो तो कहानी कुछ और ही कह रहे हैं। ये चार्ट जो है कहीं ना कहीं बड़ा इंटरेस्टिंग है, इसको अपनी जो है वो कहते हैं ना डायरेक्टरी में फीड कर लो और इस चार्ट को कंसीडर कीजिएगा। लेकिन जब यहाँ से फटता है तो पीछे अगर हम 2012-13 का 13-14 का बुल रन देखते हैं या हम 2016-17 के बुल रन के अंदर देखते हैं, तो इसका जो टॉप था वहाँ इसने जो है रेड लाइन आपको दिख रही है वहाँ इसने हिट किया और वहाँ ऑल टाइम हाई बना। लेकिन 2021 में ऐसा नहीं हुआ था, वहाँ तक, तक वो पहुँच ही नहीं पाया था। अगर वहाँ तक पहुँचता तो शायद एक लाख डॉलर bitcoin का प्राइस होता। लेकिन अगर इस बार इसको छूता है तो ये भी साढ़े तीन लाख डॉलर इंडिकेट कर रहा है। तो पॉसिबल है इस चार्ट के हिसाब से एक ये टारगेट हो सकता है। हम उतना दूर नहीं जा रहे हैं साढ़े तीन लाख डॉलर, लेकिन हाँ हमें जिस हिसाब से माहौल बन रहा है, ईटीएफ की बाइंग हो रही है, सारी चीज़ें चल रही हैं, तो ऐसा लगता है इस बुल रन का पीक डेढ़ लाख डॉलर तो होना ही चाहिए। एक लाख बीस हज़ार से डेढ़ लाख डॉलर के बीच में हम यहाँ पे एग्जिट करने की, एग्जिट स्ट्रेटजी बनाने की सोचेंगे। अभी ज़्यादा दिमाग हम उस चीज़ में नहीं लगा रहे हैं, अभी ज़्यादा दिमाग एनर्जी कैसे माल बटोरें उसमें ज़्यादा फोकस करने पे ध्यान देना चाहिए, ठीक है।
उम्मीद करता हूँ ये चार्ट आपको समझ में आया होगा और हमारी कोशिश रहती है नई नई चीज़ें आपके सामने लेके आएँ। और ये पहले प्रूव किया है इसने, जब इस पिंक लाइन को इसने ब्रेकआउट किया था तो वहाँ से हमने एक बड़ा पंप देखा और ये जो है समझ लो बीस पच्चीस पच्चीस एक हज़ार डॉलर से हम सीधा सत्तर हज़ार डॉलर देखा। तो ये चार्ट पहले भी शेयर किया था, जब वहाँ पे ये सही निकला है तो पूरे चांसेस हैं शायद ये एक और हमें एक अच्छा इंडिकेशन दे सके। लेकिन इमीडिएट जो लेवल है एट्टी थ्री थाउजेंड डॉलर्स यहाँ पे ये बताता है, उसको अभी नज़र रखना है जो कि रेजिस्टेंस निकल के आना चाहिए। अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है, आपको मेरी बातें समझ में आती हैं तो वीडियो को लाइक करिए, हमें भी सपोर्ट कीजिए। लेकिन यहाँ पर मार्केट के अंदर माहौल बन रहा है, ऑल्ट कॉइन्स थोड़े से वेट एंड वॉच की सिचुएशन में है, लेकिन bitcoin ईटीएफ की कहानी कुछ और ही चल रही है। ब्लैक परसों लगभग पाँच हज़ार bitcoin फिडेलिटी ने खरीदे, लग रहा है एक दिन एक ये खरीद रहे हैं, एक दिन ये खरीद रहे हैं। कल जो है ब्लैक रॉक ने खरीदे, उससे पहले जो है ब्लैक रॉक ने खरीदे थे, फिडेलिटी ने फिर खरीदे थे। तो कहने का मतलब है लगातार ये पाँच पाँच हज़ार bitcoin का कर क्या रहे हैं। आपको लग रहा होगा ये भैया अंडे सेक रहे हैं, ये अंडे नहीं सेक रहे हैं भैया, ये अगले चीज़ों के लिए तैयार हो रहे हैं। और यहाँ पे हम कोई बड़े शौक नहीं होंगे, बड़े-बड़े नाम और निकल के आए जो अगले जो है टाइम पे जब डिक्लेयर होगा कि इन लोगों ने bitcoin के ईटीएफ के थ्रू bitcoin के अंदर पैसा लगाया है। थोड़ा सा वेट करने की ज़रूरत है और यहाँ पे थोड़ा आपको ऑब्जर्व करने की ज़रूरत है। लगातार नाइनटीन्थ डे है जहाँ पर लगातार bitcoin ETF positive inflow देखा गया है, मतलब उसके अगर ओवरऑल देखते हैं तो बाइंग हुई है। नेगेटिव ग्रे स्केल को की सेलिंग को भी छोड़ दें तो लगातार वहाँ बाइंग हो रही है। अब पंद्रह सोलह दिन से लगातार बाइंग पॉजिटिव में होना किस तरफ इशारा कर रहा है, इन चीज़ों को भी आप ना समझो तो हम कह नहीं सकते, लेकिन समझोगे तो ठीक है, नहीं समझोगे तो कोई बात नहीं, क्योंकि कई बार ऐसी बातें समझ नहीं आती हैं। और जब मार्केट ऑलमोस्ट पीक पे होती है और अगर किसी ने बोला bitcoin उसने लिया हुआ है और वो यहाँ पर लॉस में है तो भैया अच्छी बात नहीं है। अगर आप 2021 में भी bitcoin बाइंग की होगी तब भी आज आप प्रॉफिट में हो। सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर्स का हाई था और आज सेवेंटी वन थाउजेंड डॉलर्स पर हो। तो ये मत कहिएगा कि मैं bitcoin लेके लॉस में हूँ। बस यहाँ पे थोड़ा सब्र और पेशेंस करने है दिखाने की ज़रूरत होती है, जो हम में से ज़्यादातर लोगों के पास है नहीं। लेकिन शॉर्ट टर्म में bitcoin का क्या लगता है, अगर मान लो बुरे हालात में bitcoin नीचे आ भी जाता है तो हमें करना क्या है, उस पर थोड़ा सा फोकस करते हैं। इमीडिएट सपोर्ट 69,000 डॉलर्स पे यहाँ मिलती है, जो कि इंटरेस्टिंगली 21 डे मूविंग एवरेज भी वहाँ आ रही है और प्रीवियस ऑल टाइम हाई। तो ये एक लेवल इंपॉर्टेंट सपोर्ट यहाँ बन रही है। लेकिन अगर इसके नीचे जाता है तो 65,000 50 और 100 डे मूविंग एवरेज वो फिलहाल इसके लिए सपोर्ट है। तो कह लीजिए दो लेवल्स है जिन पे हमें नज़र रखनी है। बुरे हालात में यहाँ आता है तो हमने एंट्री बनाने की सोचनी है। लेकिन अगर इमीडिएट टारगेट की बात करते हैं, इनवर्स हेड एंड शोल्डर की बात करते हैं तो 74, 75 या जो रिसेंट हाई था 74, 370 फोर थाउजेंड डॉलर्स के बीच में, लगभग seventy three thousand seven hundred के आसपास, तो वो इसका इमीडिएट टारगेट हो सकता है। लेकिन हम जून में अभी भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि एट्टी थ्री थाउजेंड डॉलर्स तक, अस्सी हज़ार डॉलर के पार ये हमें देखने को मिल सकता है। बाकी वक्त बता ही देगा। आपको क्या लगता है कि एट्टी थ्री थाउजेंड डॉलर्स होगा या सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स होगा जून में? हमें कमेंट में ज़रूर बताते रहिए और अपनी भी एडवाइस हमें देते रहिए। टू वे कम्युनिकेशन चलते रहना चाहिए, ठीक है ना। तो ये हमारा जो है आपका छोटा सा काम कीजिए और हम आपके कमेंट्स पढ़ते हैं, तो इसके लिए हाँ, कमेंट भी करते रहिए और वीडियो को शेयर भी करते रहिए। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ें भी आपको समझ में आ रही होंगी। लेकिन दोस्तों इसके अलावा अगर मैं पांच कॉइन्स की बात करता हूँ तो Ethereum के लिए अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर Ethereum इकोसिस्टम के ऊपर बहुत सारे कॉइन्स बने हुए हैं, यानी कि लेयर टू की मैं बात कर रहा हूँ। उसमें से एक बड़ा नाम है A R B, Arbitrum, O P, Matic. ये सारे कॉइन्स आपको ETF ट्रेडिंग के बाद फटते दिखने चाहिए, हमें ऐसा लगता है। तो Arb अभी भी बहुत अच्छी पोजीशन में है, एक डॉलर के आसपास है। अगर यहाँ एंट्री बनाई जा सके तो बहुत अच्छा रह सकता है। एक डॉलर के आसपास अगर एंट्री मिल जाए तो बहुत बढ़िया एंट्री हो सकती है, हमें ऐसा लगता है। लेकिन अगर इमीडिएटली इसको देखते हैं तो ये बीस पच्चीस परसेंट तो कभी भी वन पॉइंट टू से लेके one point four five dollar से ये कभी भी जा सकता है। लेकिन हम देख रहे हैं इसको थोड़ा लंबे समय के लिए, और लंबे समय की बात होती है तो ऐसा लगता है ये हमें जो है मल्टीपल टाइम रिटर्न इस बुल रैली के अंदर देखे जा सकता है। इमीडिएटली देखते हैं तो वन पॉइंट जो है वन पॉइंट फाइव डॉलर हम इसका टारगेट लेके चल रहे हैं, फिर जो है टू डॉलर के आसपास हम इसको देखते हैं, लेकिन शॉर्ट टू मिड टर्म में। लेकिन लॉन्ग टर्म में देखते हैं तो ये बहुत अच्छा आपको करता दिख सकता है। दूसरे कॉइन की बात करते हैं, वो है Sui. हमने जब ये एक डॉलर के आसपास था, अभी रिसेंटली दो तीन दिन पुरानी वीडियो होगी, देख लीजिएगा, तब हमने कहा था इसके अंदर एंट्री बनाने के लिए, और यहाँ पर आप देखोगे ऑलरेडी ये जो है पंद्रह परसेंट के प्रॉफिट आपको दे चुका है। इमीडिएट इसको जो टारगेट है वन पॉइंट टू फाइव डॉलर के आसपास है, लेकिन अगर इसके ऊपर जाता है तो हमें लगता है ये आपको डेढ़ से वन पॉइंट एट यानी कि फिफ्टी टू हंड्रेड परसेंट का पोटेंशियल तो शॉर्ट टू मिड टर्म में रखता है। लेकिन जैसे आर्बिट्रम से हमें उम्मीद है, इस बुल रैली के अंदर हमें Sui एस यू आई से भी बहुत उम्मीद है और ये भी आपको अच्छा करता दिख सकता है, ठीक है। तीसरे कॉइन की बात करता हूँ, वो भी Manta. Manta की अगर मैं बात करता हूँ तो वो भी एक अच्छे लेवल पे है और जिस हिसाब से इसके अंदर करेक्शन देखी गई है वन पॉइंट फाइव डॉलर या वन पॉइंट सेवन डॉलर एक एंट्री यहाँ और वन पॉइंट फाइव डॉलर दूसरी एंट्री, अगर यहाँ पे दो लेवल पे मिल जाए तो छोड़ना नहीं है। हमें लगता है कि ये भी आपको टू पॉइंट फाइव से लेके टू पॉइंट एट आपको शॉर्ट टू मिड टर्म में देखे जा सकता है और लॉन्ग टर्म में इसकी मार्केट कैप की बात करते हैं तो कम है, रैंक कम है, तो मल्टीपल टाइम रिटर्न देने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। एक यूज़ केस ये भी निकल के आता है।
एक और कॉइन की अगर मैं बात करता हूँ, उसकी एक न्यूज़ है और आपको बता दूं कि उसका नाम है स्टोरी फायर प्रोजेक्ट का और कॉइन का नाम है ब्लेज। यहाँ पर इसको लेके बहुत न्यूज़ चल रही है कि आने वाले दिनों के अंदर कोई बड़े एक्सचेंज पे ये लिस्ट आपको होता दिख सकता है और जब भी एक्सचेंज लिस्टिंग की अनाउंसमेंट आएगी तो एक स्पाइक इस कॉइन के अंदर भी हमें देखने को मिल सकता है। और यहाँ पर अगर ये zero point double zero one three या zero point double zero one two five और zero point double zero one one के आसपास अगर एंट्री मिल जाए तो यहाँ एंट्री बनाई जा सकती है। और जिस हिसाब से लगातार इसके अंदर 10-15 परसेंट बीस परसेंट की फ्लक्चुएशन पिछले 3-4 दिनों के अंदर देखने को मिल रही है, तो ऐसा लगता है कि कुछ तो है और आने वाले टाइम के अंदर ये भी आपको एक पंप लेता दिख सकता है। अगर हम देखें तो ये भी 20 से 50 परसेंट, सौ परसेंट तक का पोटेंशियल रखता है, आने वाले दिनों के अंदर ये देखे जा सकता है। और मार्केट कैप की बात करते हैं, कोई ज़्यादा बड़ी मार्केट कैप नहीं है, तो हो सकता है ये आपको एक अच्छा कुछ रिटर्न दे के चला जाए। यहाँ पर एक और चीज़ अगर स्टोरी फायर के बारे में बात करते हैं तो ये जो है गेमिंग से लेके या web three social media platform को लेके चीज़ें वर्कआउट कर रहे हैं। यहाँ पर आप जैसे Twitter पे पोस्ट करते हो या वीडियोस डालते हो तो यहाँ पे किया जा सकता है एज अ कंटेंट क्रिएटर, और आप कंटेंट को कंज्यूम करते हो तो वो भी यहाँ पे आप उन सबको फ़ायदा होता है इनके टोकन के अंदर। तो जैसे वेब थ्री का फ्यूचर लगता है तो आने वाले टाइम के अंदर हो सकता है ये जो है प्रोजेक्ट भी आपको अच्छा करता दिखे। साथ के साथ में अभी रिसेंटली इनकी पार्टनरशिप हुई है इंटोवर्स के साथ में और बहुत सारी चीज़ें ये करने की कोशिश कर रहे हैं। तो अगर ज़्यादा डिटेल के अंदर हमने एक वीडियो इसकी बनाई हुई है तो आप वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, हो सकता है उससे आपको और इस प्रोजेक्ट के बारे में जानने को मिले। और नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे दिया है तो इनके बारे में जाके और ज़्यादा डिटेल में आप यहाँ देखिएगा, ठीक है दोस्तों। अगर हम आखिरी कॉइन की बात करते हैं उसका नाम है Gala. और Gala जिस हिसाब से यहाँ पे चीज़ें चल रही हैं तो ऐसा लगता है, और जिस हिसाब से zero point zero four dollar four four dollar के आसपास चल रहा है, तो यहाँ पर अगर हम शॉर्ट टर्म में देखते हैं तो ऐसा लगता है zero point zero five one यानी कि पंद्रह से बीस परसेंट तो ये रिटर्न कभी भी देके जा सकता है। लेकिन अगर सपोर्ट की बात करते हैं, एक एंट्री यहाँ बनाई जा सकती है और एक एंट्री अगर परफेक्ट एंट्री देख रहे हो तो zero point zero three eight dollar के आसपास आ जाए तो यहाँ बनाने की कोशिश कीजिएगा। अगर हम ओवरऑल देखते हैं लॉन्ग टर्म में ये कॉइन भी आपको अच्छा करता दिख सकता है। इसको लेके ज़्यादा लोगों का एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा है, लेकिन जिस हिसाब से ये ग्रोथ दिखा रहा है ऐसा लगता है ये भी आपको एक अच्छा प्रॉफिट, जब मार्केट के अंदर माहौल बनेगा, सारे कॉइन्स अच्छा करते दिखेंगे, तो अगर आपने होल्ड किया हुआ है तो ये अच्छा करता दिख सकता है। क्या ये अपने ऑल टाइम हाई को छू सकता है? ऐसा नहीं है, लेकिन यहाँ पर हाँ ये भी कुछ मल्टीपल टाइम रिटर्न देने का पोटेंशियल रखता है।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ हर बार की तरह आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगा होगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है, कंटेंट अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, हमारा भी साथ दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Twitter टेलीग्राम को भी फॉलो कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसी से कीजिएगा। बहुत सारे स्कैमर हमारे नाम से स्कैम करने की कोशिश कर रहे हैं, उससे भी आप बच पाओगे। अभी के लिए विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।